अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि के शिलान्यास के बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक बड़ा ऐलान कर दिया। प्रधानमंत्री जी ने pradhanmantri suryoday yojana 2024 को लॉन्च कर दिया। अब इस योजना में कौन-कौन लोग इसमें पात्र होंगे, किस-किस को मिलेगा फायदा, ऑनलाइन का फॉर्म किस प्रकार से भरा जाएगा और कहां से भरा जाएगा। pradhanmantri suryoday yojana के अंतर्गत 1 करोड़ लोगों तक यह योजना पहुंचाई जाएगी, जिसमें सोलर रूफटॉप को आपको इंस्टॉल करना रहेगा और हर व्यक्ति के छत पर आपको एक रूफटॉप लगाया जाएगा। उसके अनुसार हर महीने बिजली का बिल से छुटकारा होगा और इसी के जानकारी के अनुसार आपको पैसा कमाने का एक नया तरीका भी मिल जाएगा। तो दोस्तों, किस प्रकार से हो गई सारी जानकारी। जैसा कि दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कई सारी योजनाएं चल रही है, जिसमें आप सभी ने फॉर्म भी भरा होगा। जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना हुआ, इसमें आपको जो फॉर्म है इस ऐसे वेबसाइट से भरा जाता था, ऐसे ही वेबसाइट इसकी भी रहने वाली है। जैसा कि हमने यहाँ पर देखा प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना, इसका भी हमने फॉर्म भरा भी है और इसका आप लाभ भी ले रहे हैं। ऐसा आपका जो पोर्टल है प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना का रहेगा, ठीक है। इसी प्रकार से हमने बहुत सारे इसमें फॉर्म भी भरे हैं। नेशनल हेल्थ कमीशन ये वाला हमने फॉर्म भी भरा है। ऐसा ही पोर्टल आपका suryoday yojana का भी रहेगा। सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप मैं आपको कंप्लीटली बताने वाला हूं दोस्तों कि आपका जो फॉर्म है वो कैसे भरा जाएगा और कहां से आपको लाभ लेना है। इसके लिए वीडियो को आपको लास्ट तक देखना जरूरी रहेगा, क्योंकि सारी जानकारी आप नहीं देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा। pm suryoday yojana 2024, आपको अगर फ्री में आपको पूरा फॉर्म भरना है और इसमें आपको फ्री में ही सिस्टम लगवाना है तो पूरी जानकारी को समझना होगा। जनवरी 2024 के अनुसार पूरी जानकारी अपडेट है। फ्री में आज ही अपने सोलर सिस्टम के लिए लगवाने के लिए आपको पूरी योजना देखना होगा। इस योजना की घोषणा को माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अयोध्या के लौटने के बाद पहला निर्णय लिया। उनके द्वारा जो निर्णय लिया गया है पहला निर्णय है। अगर आप भी pm suryoday yojana के लिए सोलर रूफटॉप लगवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म भर दें। यह जानकारी के लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा। pradhanmantri suryoday yojana प्रारंभ नरेंद्र मोदी जी के द्वारा प्रारंभ की जा रही है, जिसमें 1 करोड़ घरों पर सोलर रूफटॉप लगाए जाएंगे। इसमें मध्यम परिवार या फिर गरीब परिवार, इन सभी के लिए बिजली का बिल कम आए और ऊर्जा के क्षेत्र में भारत आत्मनिर्भर हो सके, इसके लिए ये सारी योजना को लागू की गई है। अब आगे बढ़ते हैं कि pradhanmantri suryoday yojana 2024 क्या है। pradhanmantri suryoday yojana 2024 के अंतर्गत 1 करोड़ घरों पर सोलर रूफटॉप लगाए जाएंगे, जिसके अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म भी भरे जा रहे हैं। अगर आप सोलर रूफटॉप अपने घर पर लगवाना चाहते हैं तो आप उसके लिए बिजली का बिल आपका बचेगा और सोलर रूफटॉप लगवाने के लिए आपको कौन-कौन से दस्तावेज लगने वाले हैं, आज हम इस वीडियो के द्वारा पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों लास्ट तक जरूर बने रहें। सोलर रूफटॉप योजना 2024 क्या है? श्री राम प्राण प्रतिष्ठान के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा pradhanmantri suryoday yojana का लॉन्च किया गया, जिसमें एक करोड़ घरों पर रूफटॉप लगाए जाएंगे, जिसमें ऑनलाइन फॉर्म भी भर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में भरा जाएगा। साथ ही सोलर रूफटॉप आपके लगाने के बाद केंद्र सरकार के द्वारा आपको 40% की सब्सिडी भी दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं, pradhanmantri suryoday yojana 2024 अप्लाई ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन योजना का नाम रहेगा pradhanmantri suryoday yojana. Pradhanmantri suryoday yojana कब शुरू की गई है? 22 जनवरी 2024 को यह योजना प्रारंभ की गई। pradhanmantri suryoday yojana का उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य सभी लोगों को बिजली का बिल कम करना, यानी कि बिल आपका कम आए। सूर्योदय यो, रूफटॉप योजना के अंतर्गत का आपकी शुरुआत किसने की है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसकी शुरुआत की है। आइए जानते हैं बचत कैसे होगी और किस प्रकार से होगी। अगर हर महीने आपके घर का बिजली का बिल पच्चीस सौ रुपए से तीन हजार रुपए तक का आ रहा है तो यह घट करके आठ रुपए प्रतिदिन, यानी कि अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो दो सौ चालीस रुपए प्रति माह हो सकता है। इसके लिए आपको आपके घर पर तीन किलोवाट तक का रूफटॉप सोलर सिस्टम लगवाना होगा। इसके लिए इसकी लाइफ जो है पच्चीस साल की रहने वाली है, जिसमें आपका जो खर्च रहेगा बहत्तर हजार रुपए लगने वाला है। आप इस महीने में बांटे तो ये आठ रुपये प्रतिदिन का हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद में हम यहाँ पर समझते हैं केंद्र सरकार के लिए इस साल 2024 में वहीं पर पीएम नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में pradhanmantri suryoday yojana का ऐलान भी कर दिया है। इस योजना के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने केंद्र सरकार में देश भर में एक करोड़ घरों पर रूफटॉप सोलर सिस्टम लगवाया जाएगा, जिसका आपके सामने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी दिया गया है। रूफटॉप सोलर सिस्टम आठ रुपये प्रतिदिन यानी कि पच्चीस साल तक आपको ये बिजली दी जाएगी। अगर आपके घर में बिजली का बिल पच्चीस सौ से तीन हजार के बीच में आता है तो तीन किलोवाट तक का आपको रूफटॉप सोलर सिस्टम लगवाना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट भी हम आपको बताएंगे। तीन किलोवाट तक का आपको प्लांट प्रोजेक्ट रहेगा, जिसमें एक लाख छब्बीस हजार रुपए तक का टोटल खर्च आएगा। इसमें आपको चौवन हजार रुपए तक का आपको टोटल सब्सिडी गवर्नमेंट की तरफ से दी जाएगी, यानी कि आपको इस प्लांट को लगाने के लिए बहत्तर हजार रुपए ही करना होगा। इस प्लांट की अनुवादित जो लाइफ है पच्चीस साल की रहेगी। इस हिसाब से पच्चीस साल की बिजली के लिए हर दिन आपको सिर्फ आठ रुपए खर्च करना होगा। सोलर सोलर जो सिस्टम क्वालिटी है उसमें अगर किसी कारण से कीमत बढ़ती है तो वो आगे उसमें अलग से दिया कर दिया जाएगा। suryoday yojana की पात्रता, जो लाभ लेने के लिए क्या योजना आपका रहेगा, लाभ उठाने के लिए आवेदक का भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए। सालाना इनकम आपकी एक लाख से एक लाख पचास हजार के से ऊपर आपकी इनकम नहीं होना चाहिए, अन्यथा आप अप्लाई नहीं कर सकते। सोलर सिस्टम के लिए आपके घर पर ही आपका जो सोलर सिस्टम है वो लगाया जाएगा, यानी कि आपके पास छत होनी चाहिए उसको लगाने के लिए। अब नीचे देखते हैं यहाँ पर जो आपकी डॉक्यूमेंट्री क्या होने वाली है। आवेदक के समय डॉक्यूमेंट्री ओरिजिनल ही होनी चाहिए। बात करते हैं सर्विस की। सर्विस से जुड़ा हुआ कोई भी व्यक्ति, सरकारी अधिकारी इस योजना का लाभ नहीं ले पाएगा। अब हम बात करते हैं कि आपका जरूरी डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से रहने वाले हैं। तो यहाँ पर आपके जो डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो सबसे पहले तो आपका आधार कार्ड आपका होना चाहिए। एड्रेस प्रूफ में भी आपका आधार कार्ड भी लगा सकते हैं। बिजली का बिल आपका जो एड्रेस प्रूफ में है, जो घर का एड्रेस प्रूफ है उसके लिए बिजली का बिल, इनकम का certificate, mobile number, bank passbook और पासपोर्ट साइज का फोटो जो रिसेंटली हो, राशन कार्ड आपके पास होना चाहिए। इसके बाद में अगर हम यहाँ पर देखें तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, यानी कि जाति प्रमाण पत्र भी होना चाहिए, मूल निवासी भी होना चाहिए और आपका बैंक जो अकाउंट है वो डीबीटी से इनेबल होना चाहिए, तभी आपका पैसा आ पाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ।